हेलो बच्चों, मेरा नाम है Devashish Dev sir, physics faculty, Motion Institute Kota. आज मैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूँ galvanometer, Ammeter और voltmeter से रिलेटेड 2023, 2022 और 2021 तक या 20 तक के भी कुछ ऐसे सवाल जिनको अगर आप करते हैं तो उससे रिलेटेड आपके आने वाले एग्ज़ाम दो हज़ार बाईस चौबीस वाले एग्ज़ाम में आपको काफ़ी हेल्प हो सकती है। क्वेश्चन सारे मैंने इंग्लिश में लिए हुए हैं, बट मैं सारी हिंदी के रूप में भी आपको ट्रांसलेट करके बताऊंगा, तो जो बच्चे हिंदी मीडियम के वो परेशान मत होना। मेनली ज़्यादातर उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर चीज़ें लिखूँगा, ठीक है। पूरा क्वेश्चन एक्सप्लेन करके चलेंगे, तो फिर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन जो है वो 2023 का है, 2023 15 फरवरी अप्रैल का है। क्वेश्चन में दिया गया है कि हमें क्या करना है कि एक voltmeter बनाना है जिसकी रेंज कितनी होनी चाहिए, 50 वोल्ट होनी चाहिए, और एक ammeter बनाना है जिसकी रेंज कितनी होनी चाहिए, 10 मिली एम्पियर होनी चाहिए। और galvanometer जो है उसकी रेजिस्टेंस कितनी दी हुई, पचास, सॉरी फिफ्टी फोर ओम दी हुई है। और ये जो इससे करंट जो मेजर हो सकता है वो ये दिया है, यानी कि अपन को क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि आई जी जो है बेसिकली आई जी की वैल्यू आपको दी हुई है 1 मिली एम्पियर, ठीक है। आई आपको दी और आर जी जो आपको दिया हुआ है वो आर जी आपको दिया हुआ 54 ओम। आई की वैल्यू आपको 10 मिली एम्पियर चाहिए जो ammeter बनाना है, और वोल्टेज चाहिए आपको 50 वोल्ट जो voltmeter बनाना है। तो बेसिकली सबसे पहले अपन ammeter के लिए कैलकुलेशन करते हैं। तो जब अपन ammeter के लिए कैलकुलेशन किए तो डायग्राम इन्होंने बना के दिया हुआ है। तो जब अपन ammeter के लिए कैलकुलेशन करें तो कितना रेजिस्टेंस अपन को चाहिए वो सारी चीज़ें अपन को कैलकुलेट हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी है कि किस तरीके से। तो ammeter के लिए शंट रेजिस्टेंस चाहिए होगा, ठीक है, जिसकी वैल्यू होती है R G divided by N minus one. और ये जो एन है वो क्या होता है, I divided by I जी। ये आई जो होता है जितने ही परास का बनाना है उसका उस, उस ammeter की मैक्सिमम वैल्यू यानी कि 10 मिली एम्पियर जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। और ये आई जी जो है वो 1 मिली एम्पियर है। तो इससे इसका मतलब यहाँ एन की वैल्यू तो आ गई 10। तो एस की वैल्यू जो आएगी हमारे पास वो आ जाएगी 54 डिवाइडेड बाई 10 माइनस 1, यानी कि 54 डिवाइडेड बाई 9 यानी कि 6 ओम। तो सबसे पहले अपन को ये चेक करना है कि ammeter के लिए रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, 6 ओम होना चाहिए। देखो लिए क्या हो सकता है, तो voltmeter के लिए अगर हम चेक करते हैं तो देखो बच्चों, voltmeter के लिए हम अगर देखते हैं तो हमारे पास एन की वैल्यू आएगी V divided by V G. तो voltmeter बनाना है हमें यहाँ पर 50 वोल्ट का, तो 50 वोल्ट का। अब वी जी जो होता है बेसिकली वो होता है R G into I जी, तो ये 50 हो जाएगा। उसके बाद अब यहाँ पर अगर अपन करंट की बात करें तो ये 1 मिली एम्पियर था और ये था 54 ओम, तो बेसिकली ये 50 डिवाइडेड बाई 54 और ऊपर चला जाएगा 1000। सोल्व कर लेते हैं इसे। तो बेसिकली इसको अगर सोल्व करेंगे तो ये बी, ये यहाँ पर आपके पास 25 डिवाइडेड बाई 27, तो ये आ जाएगा पच्चीस बटे सत्ताईस। इसको अभी पूरा सोल्व नहीं करेंगे, अपन आगे निकालेंगे। तो आर की जो वैल्यू आएगी वो आनी चाहिए आर जी और N minus one. R G की वैल्यू है 54, ठीक है, और एन माइनस वन, तो ये पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाई सत्ताईस माइनस वन। तो लगभग लगभग मैं कैलकुलेट जब करता हूँ इसको तो चौवन फिफ्टी फोर, ये पच्चीस हज़ार में से एक घटाएंगे तो लगभग उतना ही, सत्ताईस में से लगभग उतनी ही बचेगी, तो इतना ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं। तो यहाँ पर ये इससे वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी, तो ये बनेगा फिफ्टी थाउजेंड। इसका मतलब यहाँ पर ये पचास किलो ओम यहाँ पर आर की वैल्यू होनी चाहिए। इसका मतलब पचास किलो ओम की अगर मैं बात करता हूँ तो ए होना चाहिए। तो इसका मतलब ए स्टेटमेंट और सी स्टेटमेंट किसमें है, इसमें। तो इसका मतलब करेक्ट आंसर जो होगा इसका ए वाला इसका आंसर होगा। ठीक,
अगला सवाल है बच्चों, इसमें बोला गया है कि एक रेजिस्टेंस है, when a resistance of 5 ohm is shunted with a moving coil galvanometer, it show a full deflection of 250 milliampere. However, when 1050 ohm resistance connected with it in series, it gives full scale, scale division 25 volt the resistance of galvanometer. तो ये कहना चाह रहा है कि galvanometer है, ठीक है, कोई galvanometer दिया हुआ है अपन को, इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है, ऐसे कोई galvanometer दिया हुआ है, उसका कुछ रेजिस्टेंस है आर जी, ठीक है। अब इसकी वैल्यू अपन को कैलकुलेट करने की कितनी होनी चाहिए। अब यहाँ पर क्या बोला गया कि पहला तो बोला गया कि एक शंट रेजिस्टेंस है 5 ओम का, वो जब इसके साथ जोड़ा जाता है तो इस केस में क्या होता है कि मान लेते हैं कि यहाँ से कुछ करंट आएगा तो यहाँ गया आई जी और यहाँ गया आई माइनस आई जी, ठीक है। तो उस सिचुएशन में यहाँ पर 5 ओम तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन जो आता है वो यहाँ पर आता है 250 मिली एम्पियर का, मतलब जो भी।
देखिए बच्चों, तो इस सवाल को सॉल्व करते हैं तो ammeter के हिसाब से अगर अपन बात करते हैं तो ammeter के हिसाब से अगर देखते हैं तो हमारे पास एक इक्वेशन बन जाती है I G R G equal to ammeter के लिए five I minus I G. थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बनेगा I G R G plus five and five I, ठीक है। इस आई की वैल्यू हमें पता है, तो ये basically five into two fifty milli ampere हो जाएगा ten is power minus three. ये फर्स्ट इक्वेशन होगी। voltmeter के लिए लिखेंगे तो voltmeter के लिए बनेगा V equals to I G R G plus R, है ना, या इसको ऐसे लिख देते हैं I G R G plus R और वी। ये वी जो है बेसिकली ये कहाँ का है, इस जगह का रेजिस्टेंस है, इन दोनों के बीच का रेजिस्टेंस है ये वी, है ना। और वी की वैल्यू आपको गिवन है, वी की वैल्यू आपको गिवन है यहाँ 25 वोल्ट आपको गिवन दे रखी है, आर की वैल्यू भी आपको गिवन है, है ना। तो आई जी ये बन जाएगा basically R G plus one zero five zero equals to twenty five, ये सेकेंड इक्वेशन। अब हम क्या करते हैं, दोनों को डिवाइड कर देते हैं, twenty five divided by one and then it will be R G one zero five zero divided by R G plus five, it will be twenty five divided by five into two fifty ten raise power minus three. थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं अब इसको, तो यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा टेन टाइम्स और ऊपर जाएगी वैल्यू तो थाउजेंड डिवाइडेड बाई फिफ्टी, इससे इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, ये ट्वेंटी बाई कैंसिल आउट हो जाएगा, तो R G plus one zero five zero equals to twenty R G plus hundred ये होने वाला है। इस तरफ वैल्यू चली जाएगी तो ये नाइन फाइव ज़ीरो और ये नाइनटीन आर जी होने वाला है, तो आर जी की जो वैल्यू आने वाली है वो आने वाली पचास ओम। बच्चों इसका जो फाइनल आंसर होने वाला है वो पचास ओम। अब कई बार क्या होता है कि डायरेक्ट जो वैल्यू है, जो फॉर्मूला अपन ने एन वाला है वो नहीं लग रहा होता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो ये फाइनल आंसर अपना ये निकल कर आने वाला है। ठीक है बच्चों, अगला सवाल बच्चों दिया हुआ है सेंसिटिविटी से रिलेटेड। इन्होंने बोला है current sensitivity of moving coil galvanometer. जो galvanometer की करंट सेंसिटिविटी है उसको कितना परसेंट बढ़ा दिया गया, पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया गया। The increase is achieved by the changing in the number of turn, यानी कि जो घेरों की संख्या एन है उसको बढ़ा के उन्होंने क्या किया। Area of cross section of wire while keeping the resistance, resistance of the galvanometer of coil constant, है ना। तो galvanometer का जो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पर कांस्टेंट रखा गया। तो क्या बोला गया है, तो परसेंटेज चेंज ऑफ वोल्टेज सेंसिटिविटी। तो वोल्टेज सेंसिटिविटी और इन दोनों में हमें एक डिफरेंस पता है कि जो वोल्टेज सेंसिटिविटी होती है वो यहाँ पर current sensitivity divided by R होती है। थ्योरी में मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि एस आई जो होती है बेसिकली जब आप इसको सॉल्व करते हो तो ये आपके पास निकल कर आती है B A N divided by K.
और एस वी मतलब करंट वोल्टेज सेंसिटिविटी आती है B A N divided by K R. अब जो आर होता है ना वो भी प्रोपोर्शनलिटी होता है rho I N, number of turns की। जो ये वैल्यू जो होती है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है एन के, तो ये वैल्यू से भी एन से एन कैंसिल आउट होने वाला होता है। बट यहाँ पर बात ये आ रही है कि रेजिस्टेंस ही कांस्टेंट, रेजिस्टेंस को चेंज नहीं किया गया है। रेजिस्टेंस को अगर चेंज नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू आपको दी हुई है, ये वैल्यू कांस्टेंट दी हुई है, तो अगर ये वैल्यू ही कांस्टेंट दी हुई है तो ये तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया। इसका मतलब जितना परसेंट करंट में चेंज आएगा उतना ही परसेंट रेजिस्टेंस में भी चेंज आना चाहिए, है ना। तो वोल्टेज जो है यहाँ पर, तो वोल्टेज की जो सेंसिटिविटी है वो भी उतनी ही चेंज हो जाएगी। तो S V directly proportional to S I होना चाहिए, तो ये इसका फाइनल आंसर हो जाना चाहिए पच्चीस परसेंट। ठीक है बच्चों। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक स्टूडेंट को वोल्टेज सोर्स जो वो दिया हुआ है, है ना, एक वोल्टेज सोर्स दिया, student is provided a variable voltage source, a test resistance दिया हुआ है आपको, two ideal galvanometer G one and G two and two additional resistor R one and R two for conducting an experiment to verify Ohm's law, the most suitable circuit is. तो हमें यहाँ बताना है कि एक सर्किट दिया हुआ है, बेसिकली इस प्रकार से कोई रजिस्टर है जो बोला गया है कि आर टी है, ठीक है, और एक सोर्स लगा दिया गया है। अब इससे पास होने वाला करंट भी अपन को बताना है और वोल्टेज भी हमें बताना है। तो सिंपल सी बात ये है कि कोई भी अगर इसके अक्रॉस वोल्टेज है तो एक voltmeter लगाना पड़ेगा इधर, और एक इधर क्या लगाना पड़ेगा, ammeter लगाना पड़ेगा। अब जो ये voltmeter है, voltmeter कैसे बनता है, galvanometer के साथ पैरेलल में हाई रेजिस्टेंस जोड़ के। और ammeter कैसे बनता है, galvanometer के साथ सीरीज में, सॉरी पैरेलल में लो रेजिस्टेंस जोड़ के, यानी कि जो भी ये रेजिस्टेंस होना चाहिए वो लो होना चाहिए। तो इन दोनों में से लो रेजिस्टेंस कौन सा है, लो रेजिस्टेंस है are to और हाई रेजिस्टेंस है आर वन, ठीक है। तो यहाँ पर ये जी वन हो जाएगा और ये जी टू हो जाएगा। तो बेसिकली हमें जब केस देखना है तो आर टी के पैरेलल में जी, आर टी के पैरेलल में कोई voltmeter देखना है तो आर टी के पैरेलल में सबसे पहले तो आपको एक voltmeter देखना है कि तो आर टी के पैरेलल में है। अब voltmeter है तो उस galvanometer से बना है तो galvanometer के साथ इस तरह का कॉम्बिनेशन बनना चाहिए। तो वो कॉम्बिनेशन सिर्फ आपको पहले वाले कॉम्बिनेशन में ही देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा। तो अच्छा, और सीरीज़ में जोड़ा है ये चीज़ भी अपन ने वीडियो लास्ट वीडियो में डिस्कस की। अगर आपने लास्ट वीडियो का थ्योरेटिकल पार्ट वाला नहीं देखा है तो उसको देख लेना एक बार, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि galvanometer 72 ohm galvanometer shunt by resistance of 8 ohm, 8 ohm के रेजिस्टेंस के द्वारा शंट किया गया। The percentage of the total current which passes through the galvanometer, जो कि galvanometer के थ्रू पास होने चाहिए, परसेंट टोटल करंट का कितना परसेंट galvanometer से पास होता है। तो करके देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर अगर अपन बात करें तो एक galvanometer जो दिया हुआ है ये इस तरीके से दिया है, हमने ammeter बनाया है इससे, ये आर जी है और एक ammeter बना रखा है, इससे लिए इसको शंट से जोड़ा हुआ है। अब यहाँ ये बोला गया है कि जो इसकी जो वैल्यू है वो कितनी है, 72 ओम है, और इसकी वैल्यू कितनी है, 8 ओम है। तो टोटल करंट जो जा रहा होगा इसमें से मान ले इसमें से कितना करंट जा रहा है, आई जी जा रहा है, और इसमें मान लेते हैं आई माइनस आई जी करंट जा रहा है। तो हमें ये पता करना है कि galvanometer में कुल कितना परसेंटेज करंट जा रहा होगा। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि इसमें लेटेस्ट से अपन तो ऐसे मान लेते हैं इसमें I one current गया है। तो हमें पता है कि आई जी और आई जो जिसका रेशो होगा वो इनवर्स रिलेशन में होंगे वन इस टू और ये इस तरह से, तो ये वन इस टू नाइन के रेशो में यहाँ पर निकल कर आ जाएंगे। अगर मैं 72 से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये न इस तरह के रेशो में निकल कर, हमें करंट का रेशो बताना है कि तो आई जी बेसिकली क्या हो जाएगा, परसेंटेज आई जी जो अपन को देखना है, तो one by ten into hundred, तो हो जाएगा टेन एम परसेंट। तो इसका मतलब जो फाइनल आंसर इसका होना चाहिए वो 10% इसमें से जा रहा होगा, बाकी परसेंट उसमें से जा रहा होगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, if N represent the actual number of dif-, di-, dif-, deflection in a covered galvanometer of resistance G and the shunt resistance S, then the total current I when its figure, figure of merit is. Question में बताना है कि एक galvanometer को हमने किस में कन्वर्ट किया है, एक galvanometer जो है उसको, अ, टोटल उसमें शंट रेजिस्टेंस लगा के उसको अपन एल मीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, तो उससे जो टोटल करंट आने वाला है वो है आई। तो उस आई के बारे में पता लगाना है, जबकि जो फिगर ऑफ मेरिट है वो के दी हुई है। अब देखो कैसे सॉल्व कर सकते हैं इस सवाल को। तो हमारे पास बेसिकली दिया हुआ है कि एक galvanometer है, इस galvanometer के रेजिस्टेंस में ऐसे आर जी लगा हुआ होगा और ये यहाँ पर एक शंट हम कनेक्ट कर देना चाहते हैं जो कि एस शंट यहाँ पर दिया हुआ है। अब इसमें N represent actual number of deflection is covered, तो टोटल डिफ्लेक्शन जो होंगे इसके इस तरीके से दिए। तो देखते हैं बच्चों, यहाँ पर सपोज कुल टोटल करंट जो आ रही थी वो आई थी, तो इसमें से चली गई आई जी और यहाँ हो जाएगा I D minus I ji.
अब हम कुछ चीज़ें जो हमें पता है वो हम देख कर लेते हैं। सबसे पहले तो हम फिगर ऑफ मेरिट के बारे में बात करते हैं। इन फिगर ऑफ मेरिट को के लिखा हुआ है, जो कि होता है सेंसिटिविटी का अपोजिट, और सेंसिटिविटी हमारे पास होती है B A N divided by K dash बोल देता हूँ मैं इसको, या सी बोल देता हूँ। सी बेसिकली यहाँ पर जो कांस्टेंट होता है galvanometer का, स्प्रिंग कांस्टेंट जो होता है वो यहाँ पर रहता है, तो उसको आप टेंशन ज़्यादा लेने की ज़रूरत है नहीं उसमें। तो बेसिकली अपन ऐसे भी बोल सकते हैं इसकी जगह कि आ, इसकी जगह हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि सेंसिटिविटी होती है जो होती है वो थीटा डिवाइडेड बाई आई होती है। यहाँ पर अपन इस तरीके से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि इसके लिए थीटा डिवाइडेड बाई आई यहाँ पर रहती है। अब तो के डिवाइडेड बाई अपने पास हो जाएगा one upon S one sensitivity equals to I divided by theta. अब जो आई है बेसिकली ये galvanometer का करंट है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, थीटा की जगह इन्होंने क्या बोल रखा है, एन, डिवीज़न को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो आई जी जो होगा बेसिकली जरूरत पड़ने पर अपन इसको एन के लिखेंगे। इस चीज़ का अपन को अच्छे से ध्यान यहाँ पर रखना है। अब आगे अगर अपन बात करते हैं यहाँ पर, तो हमें पता है कि I G into R G equals to हो जाएगा I minus I G into S. अब हमें आई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो हम लिख देते हैं इसको I G R G plus S और ये यहाँ पर I S. तो यहाँ अगर हमें आई की वैल्यू निकालनी है then it will be I G R G plus S divided by S. तो आई जी की जो वैल्यू होगी वो होगी एन डिवाइडेड बाई के, और आर जी जो है वो galvanometer का रेजिस्टेंस है, एस डिवाइडेड बाई एस, ये यहाँ पर इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो अगर हम बात करते हैं टोटल करंट की, तो टोटल करंट हमारे पास जो बनने वाला है वो कौन सा, डी ऑप्शन इसमें बनने वाला। I hope आपको सवाल समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो तो इस क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि क्या galvanometer को voltmeter बनाया गया है जीरो से लेकर वन एम्पियर की वोल्ट रेंज का। तो galvanometer दिया हुआ था सपोज, इसके र-, अब ये यहाँ पर आर जी पहले से लगा हुआ है और एक रेजिस्टेंस लगाया हुआ है आर वन, ठीक है, ये बेसिकली are one ही है, इसमें प्रिंटिंग हुआ नहीं। तो ये वाला जो इस पॉइंट के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस आया है वो आया है we one, इसको अपन मान लेते हैं। तो we one बराबर हो जाएगा I G R G plus R one. आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि galvanometer जब अपन बन से voltmeter बनाते हैं तो रेजिस्टेंस को सीरीज़ में लगाते हैं galvanometer के हाई रेजिस्टेंस को, तो उसमें जो करंट जा रहा होता है वो आई जी ही अपन को मान के चलना है।
तो एक ये वैल्यू हो गई अपने, और दूसरी वैल्यू जब अपन ने इसके एक सीरीज़ में एक और रेजिस्टेंस लगा दिया, एक एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस अगर अपन ऐड कर देते हैं, आर जी तो galvanometer का है जो पहले से जुड़ा हुआ है, एक आर वन, एक आर एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस और मैं ऐड कर देता हूँ, तो यहाँ पर टोटल रेजिस्टेंस वोल्टेज मान लेते हैं we to हो गया। तो जब आप लिखोगे तो ये अपने पास हो जाएगा V two I G R G plus R, ये वैल्यू अपने पास इसकी निकल कर आ जाती है आर वन प्लस आर। अब क्या करना है आपको, दो डिवाइडेड बाई वन कर देना है, तो ये V two divided by V one R G plus R one plus R divided by R G plus R one, ये वैल्यू हो जाएगी टू इस टू वन, तो two R G plus two R one R G plus R one plus R. Overall value अगर आप देखोगे तो ये बन जाएगी R G plus R one. अब galvanometer का जो रेजिस्टेंस है, इन्होंने इस चीज़ को बोला हुआ है जी, कैपिटल जी, तो जी प्लस आर वन जो होगा वो नए एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस अपन को इतना ऐड करना होगा जिससे ये वैल्यू क्या हो जाए, ज़्यादा हो जाए, यानी कि टू वोल्ट इसकी वैल्यू निकल करते। तो फाइनल आंसर अपने पास होने वाला है इसका डी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि galvanometer है जिसको पाँच ओम के रेजिस्टेंस को शंट किया गया और उसकी वजह से galvanometer से दो परसेंट टोटल करंट जो है, टोटल का सिर्फ दो परसेंट करंट जो है वो galvanometer के थ्रू से गए पास होता है। तो अपन को उस galvanometer का जो रेजिस्टेंस है, what is the resistance of the given galvanometer अपन को पता करना है। तो मान लेते हैं कि ये galvanometer दिया हुआ है अपने पास, ठीक है, इस galvanometer के पैरेलल का जो रेजिस्टेंस है वो आई जी है और इसके शंट रेजिस्टेंस अपन ने लगा रखा है यहाँ पर कुछ इस प्रकार से। ये कितना ओम है, ये पाँच ओम यहाँ दिया हुआ है और बोला गया है कि यहाँ पर जो आई जी है और ये यहाँ पर जो टोटल करंट यहाँ अगर आई आ रहा है तो यहाँ कितना जा रहा होगा, आई माइनस आई जी यहाँ जा रहा होगा। हमें ये बोला गया है कि जो आई जी है ये दो परसेंट है टोटल करंट का, तो two divided by hundred I, तो ये zero point zero two I यहाँ पर रहने वाला है। तो I G into R G equals to होने वाला है I minus I G into five. तो आई की जो वैल्यू आएगी वो आएगी zero point zero two I R G और equals to point nine eight I into five. इससे इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, तो आर जी की जो वैल्यू होने वाली है वो होने वाली फोर्टी नाइन इंटू फाइव, तो फाइव, फाइव को नाइन से फाइव और ये टू फोर्टी फाइव जो है हमारे पास इसका फाइनल आंसर होने वाला है। तो इसका फाइनल आंसर जो होगा वो ए हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बोला हुआ है for full deflection of the deflection of total 50 division 50 milli volt is required in galvanometer, है ना। Galvanometer के बारे में बताया गया कि galvanometer में अगर पूरा डिफ्लेक्शन चाहिए तो वीजी जो है वो टोटल डिफ्लेक्शन कितना है, 50 मिली वोल्ट का, और डिवीज़न कितने हैं टोटल मिला के अगर बात करें तो 50 डिवीज़न है। ठीक है, अब सेंसिटिविटी की अगर बात करते हैं तो बेसिकली सेंसिटिविटी दो डिवीज़न पर मिली एम्पियर दी गई है, दो डिवीज़न पर मिली एम्पियर दी गई है, तो इसका मतलब जो आईजी की वैल्यू होगी बेसिकली वो कितनी हो जाएगी, 50 division into one upon two division पर मिली एम्पियर, है ना। तो सिंपल सिंपल अपन को ध्यान ये रखना है कि भाई सेंसिटिविटी मतलब दो डिवीज़न एक मिली एम्पियर से, तो एक डिवीज़न में एक बटा दो मिली एम्पियर हो जाएँगे, सीधी सीधी बात ये है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये 25 मिली एम्पियर अपने पास ये रेजिस्टेंस, सॉरी ये करंट आना चाहिए। तो अपन को galvanometer का रेजिस्टेंस बताना है, तो it will be V G बराबर आई जी इंटू आर जी। तो वी जी की जो वैल्यू है वो तो हो गई 50 मिली वोल्ट, ये हो जाएगा 25 मिली एम्पियर, तो आर जी, तो आर जी हमारे पास जो बनने वाला है वो बनने वाला है 2 ओम। तो आर जी की जो वैल्यू हमारे पास होने वाली है वो 2 ओम यहाँ पर रहने वाली है। ठीक है, तो ये चीज़ अपन को यहाँ ध्यान रखना है galvanometer. तो इसका फाइनल आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 2 ओम। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है बच्चों, the circuit is to verify the Ohm's law, use ammeter voltmeter in series और पैरेलल कनेक्टेड। तो सिंपल बोल पूछ रहा है कि वोल्ट सर्किट में, किसी भी सर्किट में voltmeter को सीरीज़ या पैरेलल में या ammeter को सीरीज़ या पैरेलल में कैसे जोड़ा जाता है। तो अपन को पता है, हमें पता है कि ammeter को हमेशा सीरीज़ में जोड़ते हैं और वोल्ट को हमेशा पैरेलल में जोड़ते हैं। तो हमारे पास इसमें से पहला बोल रहा है कि ammeter is always use in parallel, तो ये तो गलत हो गया। बोथ यूज्ड इन पैरेलल ये भी गलत हो गया। और meter is always connected in series and voltmeter in parallel, इसका मतलब ये सही इसका आंसर है। बेसिक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो अपन को पता रहना चाहिए।
देखिए बच्चों, अगले क्वेश्चन में दिया हुआ कि galvanometer coil has 500 turns and each turn has average area three into ten power minus four metre square. जो क्रॉस सेक्शन, जो एरिया दिया हुआ है यहाँ पर लूप के हिसाब से, यानी कि हमें टोटल नंबर ऑफ टर्न्स जो दिए हुए हैं, नंबर ऑफ टर्न्स जो दिए हैं वो हमें 500 दिए हुए हैं। क्रॉस सेक्शन एरिया जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है three into ten power minus four metre square दिया हुआ है। If, if a torque of 1.5 newton into meter is required to keep this coil to magni to a magnetic field when current of the इतना एम्पियर, तो यहाँ पर तो इसका मतलब यहाँ पर तो स्ट्रेंथ अपन को इसमें बतानी है। तो बेसिकली ये कहना चाह रहा है कि इतना जो ये galvanometer जो स्प्रिंग फोर्स है, बेसिकली स्प्रिंग की वजह से जो टॉर्क आ रहा है वो 1.5 नैनो न्यूटन इंटू मीटर का टॉर्क चाहिए। तो हमें एक्चुअली पता है कि एस टॉर्क स्प्रिंग का और मैग्नेटिक फील्ड का दोनों का बराबर होना चाहिए। तो अगर हम बात करते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं एम बी। ये चीज़ अपन पहले थ्योरी में डिस्कस कर चुके हैं, M magnetic moment I A N into B यहाँ हो जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं तो टॉर्क एस जो आ जाएगा ये हो जाएगा 1.5 इक्वल्स टू आई की वैल्यू। तो आई की वैल्यू हमें पता है कि कितनी है यहाँ पर 0.5, एरिया तुम्हारे पास दिया हुआ है three into ten power minus four, number of turns आपके पास दिया हुआ है 500 और मैग्नेटिक फील्ड हमें कैलकुलेट करना है। तो इसको जब कैलकुलेट करोगे तो ये यहाँ से 3 से ये वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी, तो ये हमारे पास कुछ इस प्रकार से बनना चाहिए। तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, ये हमारे पास तो टोटल हमारे पास फाइनल आंसर जो होना चाहिए वो 20 टेस्ला इसका आंसर रहना चाहिए। ये इसका फाइनल आंसर है। इस रिगार्डिंग में मैंने थ्योरी के बारे में बता रखा है। अगर आपने वो वीडियो लेक्चर पहले नहीं देखा ना तो पहले इस सवालों को सॉल्व करने से पहले वो लेक्चर जरूर देख लेना। देखो बच्चों, ये क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि 1/3 डिफ्लेक्शन का मतलब क्या है कि galvanometer का जो रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है। तो galvanometer के अक्रॉस अब जो ऑप्शन है उसके हिसाब से देखेंगे तो शंट रेजिस्टेंस उसके galvanometer के अक्रॉस लगाया गया है। तो 1/3 डिफ्लेक्शन जितने करंट पे पहले पूरा फुल डिफ्लेक्शन आ रहा था उतना करंट पे अब 1/3 डिफ्लेक्शन आ रहा है, है ना। यानी कि जो यहाँ पर अगर अपन बात करें तो कि जो आई जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बेसिकली डिवीज़न के, जितने ज़्यादा डिवीज़न होंगे उसके हिसाब से। तो अब जो पूरा डिफ्लेक्शन जो पहले आ रहा था वो 1/3 पर आ रहा है, यानी कि जो नया वाला जो galvanometer के जो करंट फ्लो कर रहा है वो नया जो करंट फ्लो कर रहा है। देखो बच्चों, इसमें क्या बोला गया है, इसमें ये बोला गया कि एक डिफ-, एक, अ, galvanometer है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, इसमें बोला दिया हुआ है कि एक galvanometer है, उस galvanometer को यहाँ पर अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पर करंट जा रहा है पहले आई जी, ठीक है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट इस सिचुएशन में करंट जा रहा है galvanometer के साथ, इसके साथ अगर अपन शंट रेजिस्टेंस जोड़ देते हैं और ये यहाँ पर, तो galvanometer से जो अब करंट एंटर कर रहा है वो अब I G by three current enter कर रहा है इसमें। तो यहाँ शंट रेजिस्टेंस है, यहाँ आर जी रेजिस्टेंस है। अब अपन को बस ये बताना है कि ऐसा करने के लिए क्या सिचुएशन बन रही होगी अगर इसमें से टोटल, और यहाँ पर हमारे पास जो टोटल करंट की वैल्यू आ रही, तो अगर हमें एक चीज़ पता है कि आई जी अगर इससे करंट जो निकल कर आ रहा था, टोटल करंट की अगर मैं बात करता हूँ तो क्वेश्चन में ये बोला गया कि पहले रेजिस्टेंस galvanometer था, तो galvanometer से जो रेजिस्टेंस लगा हुआ था, मतलब उसका खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस था, उसमें आई जी करंट जा रहा था। लेकिन जब हमने हाँ वन थर्ड डिफ्लेक्शन मेथड का यूज़ किया, यानी कि इसने बोला है कि जब galvanometer के अक्रॉस शंट रेजिस्टेंस लगा दिया जाता है तो वन थर्ड उसकी जो रीडिंग हो जाती है वो वन थर्ड हो जाती है। वन थर्ड होने का मतलब है कि इससे जो करंट अब पास हो रहा है वो वन थर्ड करंट पास हो रहा है। तो अगर पहले आई जी करंट आ रहा था तो आई जी का वन थर्ड इससे पास हो रहा है, इसका मतलब जो ऊपर जो करंट है इस सिचुएशन में जो करंट गया है, तो बेसिकली अगर अपन बात करें तो आई यहाँ पर अगर मैं अब सोल्व करता हूँ तो बेसिकली हमारे पास आर जी और I S into आई बराबर हम लिख सकते हैं यहाँ पर R G into I G divided by three. अच्छा, आई जो अब यहाँ बचेगा तो यहाँ पहले अगर आई जी आ रहा था तो ये आई की जगह two I G by three अब हो जाना चाहिए, तो ये R G into I G divided by three, इससे इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, आई जी से ये आई जी की वैल्यू जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगी। तो हमारे पास जो आर जी की वैल्यू है वो क्या निकल कर आई, टू एस निकल कर आई। कहने का मतलब इस सवाल में क्या है, जब भी आपको इस तरह के क्वेश्चन दे दिया जाता है तो वो deflection method, half deflection method, one third deflection method के नाम से वो बोलता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर शंट रेजिस्टेंस आपने लगा दिया है तो galvanometer से पास होने वाली जो करंट होगी वो डिक्रीज़ होगी। तो आप ये देख लो कि अगर galvanometer से पास होने वाली करंट की वैल्यू डिक्रीज़ हो रही है तो वो पहले वाली से कितना हो गई होगी, वो डिफ्लेक्शन मेथड। तो अगर वन हाफ के लिए बोला गया है ना कि galvanometer से हाफ करंट पास हो रही है और बाकी शंट रेजिस्टेंस से जा रही है, टोटल जो आई जी ही आ रही है, लेकिन आ, उसमें से आज आधा जो करंट जितना भी वो बोल रहा है उसके हिसाब वाला करंट galvanometer में जा रहा है और बाकी दूसरे। अगर ये बोल देता है one third one second deflection, half deflection आ रहा है, तो इसका मतलब galvanometer से हाफ करंट जा रहा है और बचा हुआ हाफ करंट दूसरी सिचुएशन से जा रहा है। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाना चाहिए हमारे पास, देख लेते हैं कौन सा हो जाना चाहिए, G equals to the twice of this shunt resistance.
अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों की ये बोला हुआ है कि as shown in the figure the voltmeter reads 2 volt and 5 across the 5 ohm resistance, the resistance of the voltmeter. अब देखो यहाँ पर ये आइडियल नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस ज़रूर होगा। क्वेश्चन में बोला गया है कि करंट इस तरीके से आ रहा है और इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस है। इस 2 ओम के अक्रॉस जो है voltmeter जो है 5 ओम के अक्रॉस 2 वोल्ट रीड करता है। अगर यहाँ 2 वोल्ट है तो ऑब्वियस ही बात है यहाँ कितना वोल्ट ड्रॉप हो रहा होगा, यहाँ ड्रॉप हो रहा होगा 1 वोल्ट 2 ओम के अक्रॉस। तो यहाँ करंट अगर मैं बात करूँ तो आई की जो वैल्यू हो जानी चाहिए वो वन बाई टू यानी कि पॉइंट फाइव एम्पियर ये वैल्यू अपने पास यहाँ पर हो जानी चाहिए। पॉइंट फाइव एम्पियर करंट की जो वैल्यू होनी चाहिए वो कितनी हो जानी चाहिए, पॉइंट फाइव एम्पियर यहाँ पर करंट की वैल्यू हो जानी चाहिए। अब हमें voltmeter, तो इसका मतलब इस पर 2 वोल्ट है तो इस पर भी 2 वोल्ट होना चाहिए। अब मेन बात ये है कि अगर अपन बात करते हैं तो इस पूरे सर्किट को अगर हम सॉल्व करते हैं तो ये कुछ इस प्रकार से रहेगा। यहाँ पर ये रहा 2 ओम और इस जगह पर ये है रेजिस्टेंस और ये मान लेते हैं galvanometer का भी रेजिस्टेंस आर है एंड दिस इज़ 5 ओम। तो जो टोटल करंट यहाँ से यहाँ पर जाना चाहिए, ये जो टोटल करंट जाना चाहिए वो one ampere, one by two ampere का करंट जाना चाहिए। तो इससे भी टोटल यही करंट जाना चाहिए। तो इसके अक्रॉस अगर 2 वोल्ट है तो अगर हम बात करते हैं तो टोटल रेजिस्टेंस जो हो जाएगा 5 into R plus divided 5 plus R into I equals to तुम्हारे पास हो जाएगा 2 वोल्ट। तो 5 R divided by 5 plus R into I, I की जो वैल्यू हमारे पास दे रखी है वो है one point point five ampere sorry, और ये 2 हो जाएगी। इसको मल्टीप्लाई करते हैं फाइव आर, तो ये हमारे पास बनने वाली है फोर फाइव प्लस आर। तो five R equals to twenty and plus four R, तो यहाँ पर जो आर की वैल्यू आने वाली है वो कितनी आने वाली है, 20 ओम यहाँ पर इसकी वैल्यू निकल कर आएगी। ठीक है बच्चों, तो ये थे कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिनके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस थे जो मुझे लगता था कि इम्पोर्टेंट हैं और इस तरह के क्वेश्चंस हाँ आने वाले चांसेस हो सकते हैं। तो आई होप आपका पूरा galvanometer से रिलेटेड कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे। और भी क्वेश्चन है जो आप एक बार खुद से ट्राई करके देखना, है ना। आई होप वो वीडियो समझ में आई होगी। तो अगर समझ में आई तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। ठीक है बच्चों, तो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।